फ्रेंड्स, आप सभी अच्छी तरह से जानते हैं कि जो लोग भी यूट्यूब पे टाइम बिताते हैं वो अपना कीमती टाइम बिताते हैं और बहुत ही उम्मीद लगा करके किसी भी वीडियो को देखते हैं और सीखते हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको आज सिखाने वाला हूं कि यदि आपके पास Oppo A16K यानी Oppo A16K का हैंडसेट है, उस हैंडसेट में आप किसी भी तरह का लॉक हो, पिन हो, पैटर्न हो, पासवर्ड हो, आप किसी भी तरह का लॉक लगा दिए हैं, आप भूल गए हैं। जी हाँ, आप भूल गए हैं तो कुछ नहीं, जी हाँ, डरना नहीं है, आपको नर्वस आना नहीं है। आप जिस वीडियो को प्ले किए हैं ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट एकदम आप ही के लिए वीडियो है। ये देखिए मेरे हाथ में जो हैंडसेट है ये Oppo A16K इस मॉडल का हैंडसेट है और इसमें देख रहे इसमें पैटर्न लॉक लगा हुआ है। आप अपने फ़ोन में हो सके छः डिजिट का पासवर्ड या फिर फोर डिजिट, डिजिट का पासवर्ड या फिर एट डिजिट का पासवर्ड लगा करके आप भूल गए हैं तो कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल मेथड से आपको मैं सिखाऊंगा कि आपका फ़ोन किस तरह से अनलॉक होगा, वो भी बिना सर्विस सेंटर गए हुए। जी हाँ दोस्तों, बिना सर्विस सेंटर गए हुए अब बिना एक रुपया खर्च किए हुए। अगर आप इसी काम के लिए बाज़ार में जाएंगे तो लगभग डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई, ढाई सौ रुपया खर्च होने वाला है, ये आप भी जानते हैं, ये सभी लोग जानते हैं। तो चलिए करना क्या है ये सीख लीजिए। जब भी आपका फ़ोन लॉक हो जाए, आप लॉक को भूल जाते हैं तो कुछ नहीं करना। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि मेनी टाइम्स रॉन्ग पैटर्न हो, रॉन्ग पासवर्ड हो, कोई भी ड्रॉ करते हैं। आपको यहाँ पे ये गलती नहीं करना है। करना क्या है, ये मेन पेज जब मिलेगा इस तरह से तो आपको यहाँ पे इस तरह से लॉक वाला इंटरफेस पे आ जाना है। जैसे ही लॉक वाला इंटरफेस आ जाएगा तो आपको यहाँ पे इमरजेंसी कॉल इस तरह से सेलेक्ट करना है, इस तरह से, इस तरह से। जैसे ही सेलेक्ट कीजिएगा तो यहाँ पे ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज। जब ये पेज ओपन हो जाएगा आपको ये वाला कोड डायल करना है, star hash eight double nine और हैज हैज जैसे ही प्रेस कीजिएगा आपका फ़ोन चला जाएगा इंजीनियर मोड में। अब यहाँ पे क्या करना है, बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आपको मैनुअल टेस्ट, टेस्ट इस तरह से क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे इस तरह से इतना सारा पेज ओपन हो जाएगा, देख रहे हैं इतना सारा। तो आपको डिवाइस डबिंग वाला पेज में आना है। ये देखिए डिवाइस डबिंग वाला पेज में मैं आ गया हूँ। सबसे पहले आपको sensor self test and calibration है, इसको इस तरह से क्लिक करना है। जैसा ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेगा, देख रहे हैं जो तीनों ऑप्शन देख रहे हैं, ये तीन ऑप्शन है जो operation not start, operation not start, operation not start mode में है। आपको तीनों को इस तरह से क्लिक कीजिए। हो सके तीनों में से कोई एक इस तरह से पास आना बहुत जरूरी हो सके आपका फ़ोन में तीन से ज़्यादा दो सेंसर भी इस तरह से आ सकता है या तीनों भी आ सकता है, लेकिन तीन में से कोई एक इस तरह से आ जाएगा, इस तरह से, यानी कि ग्रीन कलर में टेस्ट पास, यानी कि आपका सेंसर यहाँ पे पास हो गया। जब सेंसर पास हो जाएगा तो यहाँ से इस तरह से बैक करेंगे। बैक करने के बाद अब आपको जाना है जायरोस्कोप, ये देख रहे हैं, इसको मैंने क्लिक किया।
क्लिक करने के बाद ऊपर से सेकंड ऑप्शन जैसे ही क्लिक करेंगे जायरोस्कोप सेल्फ टेस्ट, जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फ़ोन टेस्टिंग होगा और टेस्टिंग के बाद आपको क्रॉस चेक करना है कि आपका फ़ोन यहाँ पे पास होता है फेल होता है। फिलहाल देख रहे हैं हमारा फ़ोन यहाँ पे पास हो गया। जब आपका भी फ़ोन इस तरह से पास हो जाएगा तो यहाँ से इस तरह से बैक करेंगे, यहाँ से भी बैक करेंगे, फिर आ जाइएगा मेन पेज पे। उसके बाद इस, इसी में आपको अदर नाम का एक ऑप्शन सर्च करना है जो इस तरह से मिलेगा। देख रहे अदर्स, आपको मेन बोर्ड में, मेन बोर्ड वर्जन मिलेगा। आपको यहाँ पे इस तरह से लगभग छः से सात बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे देख रहे read write important lock test, इसको जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे ओके कर देना है। जैसे ही ओके कीजिएगा इस तरह से रॉन्ग पासवर्ड आपका रीसेट हो जाएगा। उसके बाद उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से ये देख रहे नी-, सबसे नीचे में रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर, इसको क्लिक करके चेक कर लीजिए कि यहाँ पे पास है कि नहीं है। जब आपके फ़ोन में इस तरह से पास मिलेगा तो समझ जाइए आपका फ़ोन अनलॉक हो गया है। उसके बाद उसके बाद यहाँ से बैक कीजिए और आपको गूगल एफ आर पी कोड भी यहाँ पे अनलॉक हो गया, पास हो गया। दे-, ये देखिए गूगल की भी यहाँ पे पास हो गया है। अब क्रॉस चेक करना है कि ये फ़ोन जो है ये फ़ोन अनलॉक हुआ कि नहीं हुआ, वो भी without data Lost. मैं आपको कमेंटमेंट किया था कि without data Lost हम आपको सिखाएंगे। तो चलिए रिजल्ट आपके सामने है। ये देखिए मैंने होम मेनू बटन को मैंने क्लिक किया और आप देख रहे हैं ये फ़ोन अनलॉक तो हुआ ही, साथ में इस फ़ोन का डेटा देख रहे हैं, सारा एप्लीकेशन डेटा इसमें अवेलेबल है, मौजूद है। फ्रेंड्स आप यकीन मानिए बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है। इस ट्रिक से बहुत सारे लोगों का फ़ोन अनलॉक हुआ है। अगर आपके पास कोई भी फ़ोन हो, को किसी भी कंपनी का, सैमसंग हो, वीवो हो, चाहे रियलमी हो, श्याओमी हो, एम आई हो, पोको हो, उस केस में आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद कमेंट कीजिए। जैसे ही कमेंट करेंगे हमारी टीम आपके हैंडसेट का कोडिंग हेल्प करेगी।